जैसे राम, राम राम नमस्कार एज्यूकेशन सिस्टम बिहार में आपका स्वागत हैं। अब आगे बात कर लेते हैं सिक्षा मंती जी के नुसाल, इसे में यह भी बात करने तो सिक्षा मंती जी निर्देस भी दिये हैं, कई बैठक भी हुए हैं आयोजित, और निर्देश दिये हैं कि हर हाल में 100 समय अर्थात निर्धायत तीथी पर ही नुक्ती पत्र बांटे जाएं और नुक्ती पत्र वितरन का तीथी आप लोग को पता भी होना चाहिए 25 फरवरी है, कलास 1 से 8 के लिए बात करें तो और एक साथ नुक्ती पत्र बांटे जाएंगे परखंड मुख्याले और जिला मुख्याले से अब आगे बात कर लेते हैं तो माधमी के होच माधमी सिछा की बात करें तो 17 फरवरी और 18 फरवरी हैं और इसके बाद रिक्टियों का रिकल्कुलेट भी होना है अब आगे बात कर लेते हैं जो इस वक्त की सबसे बरी खवर निकल कर सामने आ रही हैं और यहां सभी अभिरतों के लिए बात करें साथ में चनका जो भी इंतजार कर रहे हैं उनलों के लिए जरूरी भी है कि 100 समय अर्थात जो तिथी निधायत की गए हैं आगे बात कर लेते हैं और कहीं कहीं बात करें तो 22 जनवरी और 24 जनवरी 25 जनवरी यह भी तीथी निकल कर सामने आई हैं तो आप लोग अपने अपने जीले के अनुसार देख सकते हैं तो यह अच्छी खबर कही जा सकते हैं यदि जल्द से जल्द कॉंसलिंग की परकिरिया पूरी होती है और सरसमय के बाद साथ में चन का इर्जार कर रहे हैं अब आगे बात कर लेते हैं पोर्टोकल का भी पालन किया जाएगा और पोर्टोकल का पालन करते हुए बात करें तो कॉंसलिंग की परकिरिया पूरी की जाएगी अब आगे बात कर लेते हैं और आप लोग ये भी देख रहे हों नबे हजार पद थे नबे हजार पलस में तो नबे हजार से अधिक पद थे और 30,000 और कुछ और चेनित होंगे लगभव 12,000 का और भी बात करें तो परकिरिया होनी बांकी हैं तो कुल मिला का बात करें तो आप लोग समझ सकते हैं कि 45,000 के आसपास मान के चलें या फिर इसे अधिक मान के चलें फिर भी 40,000 से अधिक पद बात करें तो सातमे चन में जूरने वाले हैं तो आप लोग को सातमे चन में देखने को मिलेगा अवसर अब आगे बात कर लेते हैं कलास ओन से एट की बात कर चुके हैं और कलास 9 से 12 की बात करें अर्थात माधमी की उच माधमी सिछाक की बात करें तो सातमे चन के लिए बात कर रहे हैं तो बिहार STT के अभर्थी सामिल होंगे बिहार STT 211 के भी क्वालिफाइड अभर्थी सामिल होंगे और बात करें तो 12.19 के भी qualified अवर्थी सामिल होंगे तो ऐसे में बात करें तो बिहार STT का certificate भी निर्गत होना है सबसे पहले तो यह भी जरूरी है और उसके बाद बात करें तो आगे आविदन की प्रक्रिया सुरू हो जाएगी मार्च में जैसा की खबरें निकल कर सामने आई है अब आगे बात कर लेते हैं कि इस बीच आप लोग यह देख रहे होंगे कि इनमेरिट इरीट या जिका है STT इनमेरिट पी आईल है तो यह सभी की मुद्दे हैं तो जिसके कारण भी हो सकता है कुछ देरी हो जाएं लेकिन देखिए यदि जल से जल यह सभी परकिरियाएं पूरी हो जाती है अर्धात सुनवाई और जज्ज्मिन्ट आ जाते हैं तो अच्छी खबर होगी साथ में चन के जो भी इंतिजार कर रहे हैं अभेर्थी उन्हों के लिए और साथ साथ बात कें तो पर्मायमपत का भी निर्गत हो जाए पर्मायमपत भी तो अच्छी खबर होगी अब कुछ अन्नी खबर भी बात कर लेते हैं तो यह भी खबर निकल कर सामने आए कि 66,000 से अधिक सिक्छों के वेतन के लिए 9 अरब से भी अधिक रूपई जारी हुए हैं तो अच्छी खबर कही जा सकती हैं जो भी सिक्छक हैं अरधात कारजिरत सिक्छक हैं उन सभी सिक्छकों के लिए भी अच्छी खबर निकल कर सामने आई हैं और ये उस सिक्छक के बात कर रहे हैं जो कि सिक्छा विभाग के नगर पंचायत परखंड और पंचायत सिक्षक के वेतन की बात हुई है और वेतन समंधित बात करें तो 66,000 से भी अधिक सिछों के वेतन के लिए 9 अरब से भी अधिक रूपईये की रासी जारी हो चुकी है अब आगे बात कर लेते हैं कुछ अनिक खबर पर भी बात कर लेते हैं औ और 24 जनवरी 25 जनवरी तो ये सबी परकिरिया येदी कॉंसलिंग के परकिरिया जो 17 जनवरी से 18 जनवरी के बीच है तो ये पूरी हो जाती है इसके बाद रिक्तियों का बात करें तो रिकल्क्रेट भी होना है और इधर नुक्ति पत्र का विदरन भी होना है तो ये सब परकि और इसमें आप लोग को यह भी सुने को मिला होगा, आप लोग देखे भी होंगे, इसमें बात करें तो पाथ करम के नुसार सिक्षक की बाते की गई है, तो इसमें आप लोग समझ सकते हैं कि सभी विसे के सिक्षक भी होने चाहिए, सभी विद्याले की बात करें, तो इसके बीडियाले में तो इसे में बात करने तो 5000 से भी अधिक पद ऐसे हैं जो कि नव अस्थापित और उतकरमित उंचमादमिक विद्याले के पद हैं और कहीं कहीं आप लोगों को यह देखने को मिल जाती है कि 6400 कूछ है तो इस पर भी बात करने वाले हैं चो शर्टो एकीस पद नहीं, वत्व विद्यालों की संख्याँ तो इस शुमसार से इतने भी पद आ सकते हैं, सभी विशे में, खास कर बात कें तो सोसल सैंस विशे में और कम्प्रूटर सैंस विशे में इतने पद आने बहुत जरूरी है, जिससे अधिक से अधिक बैट के नोकरी पकी हो जाएगी तो उसे एक छास सम्बंदी तमाम जानकारी के लिए सब्सक्राइब करें एजुकेशन सिस्टम बिहार को तो बस इस वीडियो में इतना ही धन्यवाद